Ayurveda Home Care में आपका स्वागत है। ताज़े आंवले का मौसम आ गया है। दोस्तों, आप जानते ही हैं कि आंवले में ऐसे बहुत से गुण होते हैं जो हमारी सेहत के लिए स्वास्थ्यवर्धक होते हैं। आंवले का प्रयोग जब हम अपने बालों पर करते हैं तो इससे हमारे बाल काले और शाइनी हो जाते हैं। इसी प्रकार आंवला त्वचा के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। आंवले द्वारा तैयार फेस पैक को चेहरे पर लगाने से चेहरे की त्वचा में चमक आती है। इसके साथ ही आंवले में एंटीऑक्सीडेंट भी मौजूद होते हैं, जो त्वचा में बढ़ती हुई उम्र के प्रभाव को रोकते हैं। आपके चेहरे की चमक के लिए आइए जानते हैं आंवले के फेस पैक के बारे में। पपीते और आंवले के पाउडर को मिलाकर एक पेस्ट तैयार कर लीजिए और 15 मिनट तक इसे अपने चेहरे पर लगाकर रखें। फिर अपना चेहरा साफ़ पानी से धो लें। इस प्रकार हफ़्ते में दो बार करें। इससे आपके चेहरे पर चमक आ जाएगी। पार्सले को महीन महीन काट लें और इसे पीसकर इसका JUICE निकाल लें। इस JUICE को आंवला पाउडर में मिलाकर पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को चेहरे पर लगाएँ और बाद में गुनगुने पानी से धो लें। आंवला पाउडर लें और इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर और नींबू का JUICE मिला लीजिए। इस पेस्ट को चेहरे पर 10 मिनट के लिए लगाकर छोड़ दें। बाद में ठंडे पानी से धो लें। इससे चेहरे के दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। आंवला और चाय पत्ती का पैक आपके चेहरे को एकदम से खूबसूरत बना देगा और आपका चेहरा चमकने लगेगा। इसके लिए आपको सबसे पहले चाय पत्ती को उबालना है, फिर इसमें आंवला पाउडर डालकर एक पेस्ट तैयार करना है। फिर इसे अपने चेहरे पर लगाकर 10 मिनट बाद अपना चेहरा हल्के गुनगुने पानी के साथ धो लीजिए। आंवला और दही का पैक चेहरे पर जादुई तरीके से काम करता है। आंवले का पाउडर लें और इसमें दही को मिलाकर अच्छे से फेंट लीजिए। अगर आप इसमें गुलाब जल मिला देंगे तो ये टोनर की तरह भी काम करेगा। आंवला पाउडर को गर्म पानी में हल्का गाढ़ा घोल लीजिए। ज़्यादा गर्म पानी का इस्तेमाल ना करें। इसके बाद इसमें एक एवोकाडो को मसल कर डाल दीजिए। फिर इसे अच्छी तरह फेंट लें। इस पेस्ट को चेहरे पर लगाएँ और 30 मिनट के बाद चेहरा धोएँ। आपको तो पता ही होगा कि गुलाब जल बहुत अच्छा टोनर होता है। इसे आप आंवला पाउडर के साथ मिलाकर दुगना लाभ प्राप्त कर सकते हैं। ये ऑयली त्वचा के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारे नुस्खे पसंद आ रहे हैं तो देखते रहिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल। धन्यवाद।